हम लोगों ने कल योग दर्शन के पाँचवें सूत्र पर चर्चा की। योग दर्शन का पांचवां सूत्र बताता है छठा, क्षमा कीजिएगा, छठा सूत्र बताता है कि वृत्तियाँ पाँच होती हैं। प्रमाण, विपर्यय, विकल्प, निद्रा और स्मृति। वृत्ति को अगर मैं बिल्कुल सरल शब्दों में आपको समझाना चाहूँ तो वृत्ति आप यूँ समझ लीजिए रास्ता। वृत्ति माने रास्ता या मार्ग। जैसे आप अगर कहीं पर जाते हैं, अपने कार्यालय जाते हैं, तो आप किस रास्ते से कार्यालय जाते हैं, आप किस रास्ते से मार्ग जाते, अपने घर आते हैं, वो मार्ग, वो रास्ता वृत्ति है। ऐसे ही बाहर की संसार की जानकारी हम आत्मा तक पहुँचती है तो उसका भी एक रास्ता है, उस रास्ते को भी वृत्ति कहा जाता है। ये मैं सरल शब्दों में समझा रहा हूँ, इसका मतलब ऐसा नहीं होता कि वृत्ति माने रास्ता ही होता है, लेकिन बिल्कुल सरल समझने के लिए संसार की जानकारी आत्मा तक पहुँचने का रास्ता ही वृत्ति कहलाती है। तो वो अलग-अलग रास्तों से जानकारी हमारे अंदर आती है, भीतर तक आती है। जब जानकारी बिल्कुल सीधे-सीधे हम तक आती है इंद्रियों के माध्यम से, तो वो हो जाती है प्रमाण। जब कुछ रुकावट आ जाती है बीच में, यानी कि इंद्रियाँ ठीक से काम नहीं कर रही होती, कुछ गड़बड़ होती है, तो हो जाता है विपर्यय। जब जानकारी आती ही नहीं है, हम केवल बोल रहे होते हैं, विकल्प। जब हम पाँचों इंद्रियों से जानकारी न लेकर के जो जानकारी पहले ले चुके हैं उसी जानकारी को याद करते हैं, स्मृति। और जब हम कोई जानकारी नई नहीं ले रहे होते, बस एक जानकारी आती है कि मैं सुखी हूँ या दुखी हूँ, यह भी एक जानकारी ही है, सुख है या दुख है, यानी कि बाहरी संसार की जानकारी ना होकर के केवल सामान्य अनुभूति चलती है, सुखी हूँ या दुखी हूँ, यह है निद्रा। तो इस तरह से आत्मा तक जानकारी या अनुभूति पहुँचने का जो मार्ग है वो मार्ग कहलाता है वृत्ति। तो पाँच वृत्तियों के नाम गिनाए यहाँ पर इन्होंने, प्रमाण, विपर्यय, विकल्प, निद्रा, स्मृतयः। ये छठा सूत्र है। एक बार जरा मैं यहाँ तक आपको एक छोटा सा खाका तैयार करके दे देता हूँ ताकि हमें थोड़ी सी सरलता हो जाए समझने के लिए, क्योंकि अब हम वृत्तियों पर चर्चा करेंगे, प्रत्यक्ष क्या है, अनुमान क्या है, उस पर चर्चा करेंगे, पर यहाँ तक की चर्चा हमारी बिल्कुल स्पष्ट हो जाए।
हमारा सबसे पहला सूत्र था अथ योग अनुशासनम। तो मैं अभी सूत्रों पर न जाकर के आपको सीधे केवल सामान्य रूप से समझा देता हूँ। योग हमारे पास है, यह है योग। योग का मतलब होता है समाधि। समाधि का मतलब होता है समाधान या फिर रुक जाना। समाधान मतलब हमें अपनी आत्मा और परमात्मा को देखना है, यही समाधान हमें ढूंढना है। उसको हम तब तक नहीं ढूंढ पाएँगे जब तक हमें फुर्सत नहीं मिलेगी, समय नहीं मिलेगा। जब हमें थोड़ा समय मिल जाता है, जब हमें थोड़ी सी फुर्सत मिल जाती है, तो उस समय हम अपनी आत्मा को या परमात्मा को अच्छे से ढूंढ पाते हैं, देख पाते हैं। अब इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो लगातार हमारा मन हमें कुछ ना कुछ दिखाए जा रहा है, जो कि उसकी ड्यूटी है, उसको रोकना पड़ेगा। उस पर एक बार रोक लगानी पड़ेगी। उस पर रोक लगाई, हमने बहुत सारी जानकारी को एक साथ आने से रोक दिया और कहा कि एक समय में एक जानकारी लाएँगे हम, बस एक समय में एक जानकारी आई, थोड़ा आराम मिला, थोड़ा अच्छा लगा, तो हमारा योग वहाँ से शुरू हुआ। यानी कि हमने समाधान की ओर या अपने को तो देखना कम से कम प्रारंभ किया, कम से कम स्वयं के दर्शन करने तो शुरू किए, क्योंकि एक समय में एक जानकारी आ रही है, तो अब मैं एक पर टिक चुका हूँ। तो एक समय में एक जानकारी आई, थोड़ा सा आगे बढ़े हम, फिर उस जानकारी को रोककर भी एक कदम और आगे बढ़े, सब जानकारियों को रोक दिया। जब सारी जानकारी रुक गई तो अब एक जानकारी तो आएगी ही आएगी, जिसे हम परमात्मा कहते हैं। क्यों आएगी? अच्छा, वो जब सब कुछ रुक गया तो वो परमात्मा के दर्शन क्यों होंगे, उसकी जानकारी क्यों होगी, उसका आनंद क्यों आएगा? क्योंकि वो सब जगह विद्यमान है, क्योंकि वो हर जगह उपलब्ध है, इसलिए उसे तो हम रोक ही नहीं सकते किसी कीमत पर, किसी भी कीमत पर नहीं रोक सकते। एक प्रक्रिया समझिए, ये जो दुनिया है, ये दुनिया आत्मा से अलग है, ये दुनिया आत्मा से अलग है। इसकी जानकारी मन के नाम की एक डिवाइस है, वो डिवाइस हमें लगातार इस दुनिया को दिखा रही है। समय नहीं है हमारे पास, हमें लग रहा है कि मुझे तो अपने को जानना है पहले, तो आपको संसार की जानकारी रोकनी पड़ेगी। संसार की जानकारी इन पाँच रास्तों से आ रही है, इन रास्तों को रोक दिया तो मुझे अपनी आत्मा के दर्शन हुए, मैं एकाग्र हुआ। लेकिन जब मैंने अब उस जानकारी को भी रोक दिया तो फिर एक तो होगी ही होगी। जैसे आप पानी के अंदर अगर उतर जाएँ तो आप अगर अपने ऊपर कपड़े का लेयर लपेट करके गए हैं तो आपको पानी का स्पर्श भी अनुभव होगा और साथ ही साथ कपड़ा जो आपने या प्लास्टिक लपेट रखा है उसका स्पर्श भी अनुभव होगा। लेकिन अगर आपने कपड़े जो हैं वो थोड़े से हटाए शरीर से, क्योंकि आप पानी में कूदे हैं, पानी का आनंद लेना चाहते हैं, तो फिर आप कोई भी अनुभूति आए ना पर पानी की अनुभूति तो आएगी, क्योंकि आप पानी से लबालब घिरे हुए हैं चारों ओर से। आपके चारों ओर एक एक शरीर के एक एक तंतु पर, एक एक कोशिका पर पानी का स्पर्श हो रहा है, बाहरी कोशिका पर, तो फिर तो पानी का अनुभव नहीं रोक सकते। ऐसे ही जब परमात्मा हमारे भीतर और बाहर व्यापक है तो कितनी ही निरुद्धावस्था ले आए, मन की पाँचों वृत्तियाँ रोक दे, लेकिन जो अंदर लबालब भरा पड़ा है आत्मा के बाहर और भीतर, उसकी अनुभूति कैसे रोकेंगे? उसकी अनुभूति तो स्वाभाविक अपने आप आएगी। तो फिर पहले क्यों नहीं आ रही थी? पहले आ रही थी, पर हम संसार की अनुभूतियों में इतने उलझे थे कि उस पर ध्यान ही नहीं दे पा रहे थे। ये समस्या थी हमारे साथ। लेकिन उसके बीच बीच में भी हमें कई बार उस ईश्वर की अनुभूति का अनुभव, आनंद आ जाता था, क्योंकि ईश्वर है आनंद स्वरूप। और जब भी हम अकेले में बैठ करके आनंद ले रहे होते थे, बिना खाए, बिना पिए, बिना कुछ पहने, संसार को भोगे बिना जब हम कभी आनंदित होते हैं, जैसे गहरी नींद में हम आनंदित होते हैं, कुछ कोई सपना नहीं आता, बस हमें लगता है एक बार नींद और आ जाए, तो हम उस समय ईश्वर के आनंद को ले रहे होते हैं। मैं ये पूरी प्रक्रिया इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि इसके बाद थोड़ा टेक्निकल विषय शुरू हो जाएगा, उसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। उसमें जो अभी प्रवाह चल रहा है आत्मा, परमात्मा, इंद्रियों का, ये सारा का सारा हट करके एकदम शिफ्ट हो जाएगा तकनीकी चीजों पर। तो मैं कुछ चीजें आपको यहाँ बता देना चाहता हूँ। सबसे पहली बात, हमें आनंद ढूंढना है, हमें सुख ढूंढना है। हमारी खोज है कि हम सुख को पाएँ किसी तरह से। सुख हमें दो तरह से मिल सकता है, एक तो परमात्मा की जानकारी से, एक प्रकृति की जानकारी से। प्रकृति की जानकारी अर्थात प्रकृति को भोग करके जो सुख मिल रहा है वो हम ले रहे हैं। समस्या ये उसके साथ दुख भी जुड़ा हुआ है। फिर हमारी तलाश शुरू होती है कि हम ऐसे सुख को ढूंढें जिसमें कोई दुख न हो, तो हम परमात्मा की खोज करते हैं, जो कि है पहले से भीतर बैठा हुआ है, बस उस पर ध्यान देना बाकी है। परमात्मा है सुख स्वरूप। बल्कि एक और शब्द हम याद करते हैं, ईश्वर को ऋषि दयानंद सरस्वती जी ने सत, चित और आनंद स्वरूप कहा है। परमात्मा कैसा है? सत यानी कि उसका अस्तित्व है, चित अर्थात चेतन है, वो जानता भी है हमें, देख भी रहा है, कॉन्शियसनेस है उसमें, और आनंद उसका स्वरूप है, यानी कि वो जहाँ रहेगा वहाँ आनंद होगा। जैसे पानी का स्वभाव ही है गीला कर देना, पानी जहाँ रहेगा वहाँ गीलापन होगा ही होगा।
आग जहाँ रहेगी वहाँ गर्मी होगी ही होगी। ऐसे भगवान जहाँ रहेगा वहाँ आनंद होगा ही होगा। मैं उल्टा कर देता हूँ इसको। आनंद जहाँ पर है वहाँ पर भगवान है। अगर मैं आनंदित हूँ बिना संसार को भोगे तो इसका मतलब मैं ईश्वर को अनुभव कर रहा हूँ। आप में से हर किसी ने ईश्वर को अनुभव किया है। हम भगवान की तलाश तो कर रहे हैं, परेशान भी है, भगवान महसूस कहाँ होता है, अनुभव कहाँ होता है, भगवान दिखाई क्यों नहीं देता, हम ढूंढ ढूंढ कर थक गए। आप में से सब व्यक्तियों ने जीवन में कभी ना कभी एक मिनट के लिए सही, दो मिनट के लिए सही, तीन मिनट के लिए सही ईश्वर को अनुभव किया है। कब अनुभव किया है? जब आपने किसी की सहायता की, बहुत परेशान था कोई, आपने सहायता की धन से या सीधे सीधे उसकी कोई सहायता बिना धन के की हो लेकिन समय दिया हो, उसका कोई कार्य सरल कर दिया हो और उसके बाद आप थोड़ी देर के लिए खड़े हो जाते हो स्तब्ध से और बस अंदर से भीतर से एक उबाल उठ करके आता है। आपको लगता है कि कुछ मिल गया है। आप अपने कार्यालय जा रहे थे, आपके कार्यालय में थोड़ा सा आपको तनाव था जाते हुए क्योंकि आपको लग रहा था बॉस की डांट पड़ेगी, आज तो विलंब हो गया। लेकिन बीच में आपको सड़क के किनारे एक वृद्धा माता दिखाई दी, ठिठुर रही है, एक व्यक्ति ठिठुर रहा है, सर्दी में सिकुड़ा हुआ है और आपको लग रहा है इसे दुनिया में अभी कुछ नहीं, सिर्फ़ एक कंबल चाहिए, पैरों में इसके जूते चाहिए। आपके पास पैसे हैं, पैसों की कमी नहीं है, बस आप ऑफ़िस जा रहे हैं, आपको थोड़ी देर हो रही है, आप थोड़ी देर रुके, आपके पीछे डिक्की में एक कंबल पड़ा हुआ था, कुछ सामान था गर्म, आपने उठाया, उसको दिया और वो वृद्धा माता एकदम कंबल ओढ़ करके सुकून से बैठ गई और उसके दो हाथ ऐसे कांपते कांपते से आपके तरफ़ उठे। बोला नहीं गया उससे, लेकिन डबडबाई आँखों से उसने देखा आपकी तरफ़ और बड़ी आशीर्वाद भरी दृष्टि से देखा। उस समय आप भूल जाते हैं कि मुझे कार्यालय के लिए विलंब हो रहा है। उस समय आप थोड़ी देर, दो तीन मिनट उस माँ को देखते रहते हैं, फिर आप कार्यालय जाते हैं। आप अनुभव कीजिएगा, हो सकता है घटनाएँ अलग हो सकती हैं सबकी, लेकिन होंगी कुछ मिलती जुलती ही। फिर आपको आपने के बॉस से डांट पड़ी, देर से आए हो, ऐसा करते हो, वैसा करते हो, आपको फ़र्क ही नहीं पड़ रहा, आप सुन रहे हो आराम से, हाँ ठीक है कोई बात नहीं, वो बोल रहा है मैं सुन रहा हूँ, गुस्सा नहीं आ रहा, आपको परेशानी नहीं हो रही है। क्यों? क्योंकि आप कुछ एक्स्ट्रा लेकर के आ रहे हो, आप कुछ ऐसा लेकर के आ रहे हो जिसके सामने ये डांट, ये अपमान, ये कोई महत्व नहीं रखता। भरे पड़े हैं ना अंदर से हम आनंद से, तो हम खुशी खुशी उसकी सुनते हैं, फिर जाके काम पे बैठ जाते हैं और फिर उसी को स्मृति को याद करने लगते हैं, फिर स्मृति से उसका सुख ले रहे होते हैं। हमने सबने आनंद लिया है, लेकिन वो आनंद थोड़ी देर का था।
हमने ईश्वर का आनंद लिया, ईश्वर को महसूस किया है, अनुभव किया है अपने भीतर, क्योंकि ईश्वर कैसा है? आनंद स्वरूप। अगर हमें जीवन में बिना प्रकृति को भोगे आनंद आया कभी तो समझ लो हमने भगवान को महसूस किया है। लेकिन उसके लिए हमें आत्मा को साफ़ करना होता है। जब हम अपनी आत्मा के ऊपर से कचरा हटा देते हैं ना, तब जाकर के ये आनंद ईश्वर हमें अनुभव होता है। अभी हमारे ऊपर कचरा है पूर्वाग्रह का, अभी हमारे ऊपर क्रोध का कचरा है, अभी मोह का कचरा है, अभी जो है द्वेष का कचरा है, ईर्ष्या का कचरा, बहुत सारे कचरे हैं, हम सबके ऊपर डले हुए हैं। लेकिन जैसे ही वो कचरा आगे से हटता है तो आत्मा आत्मा से कनेक्ट हो जाती, जुड़ जाती है। जैसे हम जब पशुओं से प्रेम करते हैं, पशु हमें कुछ नहीं देते। आपको रास्ते में कोई गाय चलती दिख रही है और आपको उस पर बहुत प्यार आया, बिना बात के, बस प्रेम आया, आपने उसको कुछ खिलाया, उसके ऊपर प्यार से हाथ फिराया, बहुत प्यार से, और फिर जाके हाथ धो लिए, कोई बात नहीं, वो ज़रूरी है शरीर की स्वस्थता के लिए, पर प्यार से हाथ फिराया आपने और गाय की आँखों में आपने करुणा देखी, प्रेम देखा। अब ये जो आत्मा से आत्मा कनेक्ट हुई है, क्योंकि आपने ऐसा तो है नहीं कि गाय ने आपको प्रशंसा कर दी हो, तारीफ़ कर दी और अच्छे कपड़े पहन रखे हैं, अच्छे लग रहे हो, ऐसा तो था नहीं। ये गाय ने आपकी कोई सहायता कर दी हो, सड़क पार करवा दी हो, ऐसा तो था नहीं, कुछ भी नहीं था। ये आत्मा से आत्मा जुड़ी है, लेकिन वो तब जुड़ेगी जब आत्मा और आत्मा के बीच की जो लेयर्स हैं वो हटेंगी। तो हाँ, हमने आत्मिक सुख अनुभव किया है, पर थोड़ा थोड़ा। इसके लिए हमें चित्त की वृत्तियों को रोकना पड़ता है। संसार की जो जानकारी बिल्कुल ऐसे आ रही है जैसे कोई नदी का प्रवाह है, धार फूट पड़ी हो, इतनी तेज़ी से आ रही है, हम चाहकर भी उससे नहीं बच पा रहे। जब वो रुकेगी तो ये आनंद आएगा। इसे ही चित्त वृत्ति निरोध कहते हैं। और तब सूत्र ने कहा तदा दृष्टु स्वरूपे अवस्थानम, तब देखने वाले के स्वरूप में हम टिक जाते हैं। देखने वाले दो हैं, आत्मा है और परमात्मा है, वो दोनों देखते रहते हैं लगातार। क्योंकि याद कीजिए, ये दृष्टु स्वरूपे अवस्थानम, ये देखने वाले यानी कि जानने वाले, इसे समझने के लिए आपको वेद समझना पड़ेगा। वेद का मंत्र, द्वासुपर्णा सयुजा सखाया समानम वृक्षम परिशस्व जाते तयोरन्य पिप्पलम स्वादुअत्ति अनशनन अन्यो अभिचाकशीति। यहाँ पर त्रैतवाद का सिद्धांत सीधे सीधे लागू होता है कि भाई एक वृक्ष है, उस वृक्ष पर फल लगे हुए हैं, उस पर दो पक्षी बैठे हुए हैं, उनमें से एक पक्षी तो उस पेड़ के फलों को खा रहा है, चख रहा है, दूसरा पक्षी केवल बैठा है और देख रहा है, बस देख रहा है, कर क्या रहा है वो। दूसरा पक्षी फल नहीं खा रहा, बस खाते हुए दूसरे पक्षी को देख रहा है। तो पहला पक्षी फल खा रहा है, दूसरा पक्षी बस देख रहा है।
तो इस तरह से ये दो पक्षी हैं। दोनों के दोनों अनुभव कर रहे हैं। एक सीधे सीधे खा करके अनुभव कर रहा है दूसरा देख करके, दूसरा जानकारी ले रहा है। ऐसे ही दो तरह के दृष्टा हो गए यहाँ भी, आत्मा और परमात्मा। त्रैतवाद में यही तो समझाया गया है कि वो जो पेड़ है और फल है, वो है प्रकृति। उसे जो खाने वाला है, वो है आत्मा। और उसे खाए बिना जो केवल देखने वाला है, खाते हुए को देखने वाला है, वो है परमात्मा। तो दृष्टा हो गए दो। एक सीधे सीधे फल को खा कर के देखने वाला, हम कहते हैं ना खा के देखो जरा, एक खा के देखने वाला, एक बिना खाए देखने वाला। तो दो दृष्टा हैं, उन दृष्टा के स्वरूप में हम टिक जाते हैं, पहले आत्मा के और फिर परमात्मा के स्वरूप में। जब हम खुद को भी भूल जाते हैं तो परमात्मा में जाके टिक जाते हैं, क्योंकि परमात्मा हमारी आत्मा के भी अंदर है। अगर उस आत्मा के अंदर के भी आत्मा को ढूंढना है तो आत्मा की जानकारी भी रोक दी, रोक देनी पड़ती है, जिसको हम निरुद्ध अवस्था कहते हैं। तो तदा द्रष्टु स्वरूपे अवस्थानम, फिर हम अपने स्वरूप में और परमात्मा के स्वरूप में आ जाते हैं। फिर कहते हैं, अगर ऐसी स्थिति नहीं है तो बाकी तो सामान्य लोग हम जी ही रहे हैं तो हम व्युत्थान की स्थिति में हैं। तो फिर जो प्रवाह संसार का आ रहा है, उस प्रवाह में हम बह रहे हैं, बस बह रहे हैं। जिसको कहते हैं व्युत्थान की स्थिति। अर्थात वृत्ति सारूप्यम इतरत्र। फिर हम ऐसा लगता है कि बस मैं धार के साथ, एक नदी की धार के साथ बहे जा रहा हूँ, बहे जा रहा हूँ, जहाँ ले जा रही है वहाँ जा रहा हूँ। तो ऐसा लग रहा है कि नदी की धार और मैं बस एक हो गए, जहाँ ये जाती है वहाँ मैं चला जाता हूँ। वृत्ति सारूप्य एक जैसा। अब वृत्ति क्या होती है? तो वृत्ति दो होती है, क्लिष्ट और अक्लिष्ट। यानी कि अगर किसी नदी की धार मुझे बहा कर ले जा रही है तो वो दो काम कर सकती है। या तो वो मुझे आगे ले जाकर डुबा सकती है, या वो धार मुझे किनारे भी लगा सकती है, धक्का दे करके। दो तरह की, भाई नदी का जो प्रवाह है, फ्लो है, उसे आप संसार की वृत्तियाँ समझ लीजिए। अब नदी का जो प्रवाह है, वो प्रवाह दो काम करता है। या तो वो बीच में रखता है नदी के और डुबो देता है, या किसी पत्थर से टकरा देता है। या ऐसा भी होता है, कई बार नदी की धार ले जाती है बहा करके और किनारे पेड़ों की तरफ़ लगा देती है। अगर बीच में रह गए, बीच में ले जाकर के डुबा दिया तो धार बुरी है। तो वो प्रवाह हमारे लिए हानिकारक है, क्लिष्ट है। और अगर उसने किनारे लगा दिया तो अक्लिष्ट है। इसलिए कहा, क्लिष्ट और अक्लिष्ट दो तरह की वृत्ति। होती कितनी है वृत्तियाँ कुल मिलाकर के? तो पाँच होती है। कौन सी? प्रमाण, विपर्य, विकल्प, निद्रा और स्मृति। अब आते हैं अपने विषय पर। थोड़ी सी भूमिका बड़ी बन गई है, लेकिन हमें पिछला जो कॉन्सेप्ट है सारा स्पष्ट हो जाएगा। अब वृत्तियों को देखते हैं।
सातवां सूत्र पढ़िए। सातवां सूत्र देखिए, लिखा है, पहली वृत्ति जिसको हम कहते हैं प्रमाण वृत्ति। मैंने आपको बताया प्रमाण वृत्ति वो कहलाती है जब हम अपनी पाँच इंद्रियों से, आँख, कान, नाक, त्वचा और जीभ, इनसे पाँच ही तरह की जानकारी लेते हैं। देखकर, सुनकर, सूंघकर, छूकर और चखकर। जैसे किसी भी चीज़ को पाँच तरीके से अनुभव किया जा सकता है। आपके सामने भोजन बना हुआ है। भोजन को आप सबसे पहले देखते हैं, पकते हुए भोजन को। जिसको, जिस वस्तु को आपको खाना है तो सबसे पहले देखकर पता लगाते हैं, खाने लायक है भी कि नहीं, अच्छी बनी कि नहीं, देखने में कैसी लग रही है, बाज़ार गए, फल खरीदने हैं, देखने में फल कैसे लग रहे हैं तो आपने देखकर पता लगा लिया, हाँ, पीले हैं, पके हुए हैं। फिर आपको लगा, खाना खाना बनाते बनाते कि देखने से तो काम नहीं चल रहा। आप भोजन बनता हुआ रख करके काम करने लग गए। देख करके पता लगाना अलग तरीके से होता है। फिर आपने सोचा, चलो भोजन को रख देते, पकता रहेगा, मैं काम कर लेता हूँ। काम करते करते, झाड़ू लगाते लगाते आपको पता चला, एक आवाज़ आई। अंदर से आवाज़ आई, ऐसा लग रहा है कि जैसे पानी उबलता है ना, बुलबुले उठते हैं पानी में, जिसको पानी को खोलना बोलते हैं तो आपको वो आवाज़ आई, आपको लगा अच्छा सब्ज़ी पक गई है अच्छे से। क्यों पक गई है? क्योंकि वो जो खोलने की आवाज़ है वो आने लग गई है। तो आप धीरे से जा, या फिर या फिर आपको पता चलता है कि जलने की आवाज़ आ रही है, गंध नहीं आई, बस जलने की सी की आवाज़ आ रही है। आप तुरंत दौड़ करके गए, आपने गैस बंद की, हो गया, पक गया बस। तो सुनकर के भी पता लगाया, जैसे आप नारियल को लेते हैं, पकड़ के ऐसे बजा के देखते हैं कितना पानी है। जैसे आप तरबूज गर्मियों में खाते हैं ना तो तरबूज वाला क्या करता है? आप कहते हैं, भैया मीठा देना। अब वो तरबूज वाला तरबूज उठाता है, बड़े से तरबूज को, और उठा करके अपने कान के पास ले जाता है। कान के पास ले जा करके ऐसे मार के देखता है। आपको क्या पता कौन सी आवाज़ पके हुए की है, मीठे की है, कौन सी आवाज़ कच्चे की है, फीके की है। आप तो बस भरोसा करते हैं हम सब लोग, पर उसे पता है, वो आवाज़ से पहचान लेता है, कच्चा है कि पक्का है, मीठा है कि फीका है, रस है कि नहीं है। जैसे एक अच्छा इंजीनियर दीवार में ऐसे टक टक करके मार के पता लगा लेता है दीवार कितनी पक्की है, अंदर पोला है कि नहीं है, प्लास्टर जुड़ा है कि नहीं है, इसे कहते हैं सुन के पता लगाना। फिर आगे आता है छूकर पता लगाना। छूकर कैसे पता लगाते हैं आप? चावल पका रहे हैं, चावल का दाना उठा, उठाया, हाथ पे लिया और ऐसे दबा कर देखा, छू के पता लग गया चावल पक गए हैं। आप बाज़ार गए, आपने फल लिया, फल को उठा करके देखा, दबा करके देखा, अच्छा दब रहा है, पक गया इसका मतलब, तो छू कर पता लगाया। फिर उसके बाद में हम पता लगाते हैं।
सूंघ हाँ सूंघ करके। आपने अगर देखा भोजन को तो सूंघ कर पता लगा लेते हैं खुशबू से। हाँ पक गया, एक रस हो गया है। ऐसी कई बार आम लोग खुशबू लेकर के, सूंघ करके लेते हैं, सुगंध लेकर के। उसके बाद आप पता लगाते हैं चख कर, ये अंतिम पता होता है भोजन का। अंतिम पता लगेगा चख करके ठीक बना कि नहीं बना। देखने में अच्छा था, सुनने में अच्छा था, छूने में अच्छा था, सुगंध भी अच्छी आ रही थी। स्वाद तो अच्छा नहीं आया, या स्वाद भी अच्छा आ गया तो फिर तो सोने पर सुहागा। तो ये फिर चख कर पता लगा लेते हैं। तो ऐसे हम पाँच तरीकों से, पाँच इंद्रियों से एक ही वस्तु की जानकारी ले लेते हैं। इसे कहते हैं प्रमाण। जब हम इंद्रियों से वस्तु को जानते हैं, लेकिन हाँ, बीच में कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए, गलत जानकारी नहीं आनी चाहिए। पता चला ये जो मेरा चश्मा है, ये चश्मा मैंने लाल रंग का लगा रखा है। आजकल लगाते हैं ना लाल, काले, पीले, नीले। आप देखते हैं टूरिस्ट स्पॉट पर लोग घूम रहे होते हैं, किसी का गोल लाल चश्मा, किसी का काला चश्मा, किसी का नीला चश्मा अलग अलग रंग, तो दुनिया रंग बिरंगी दिखाई देती है। फिर आपने पहने हुए हैं सफ़ेद कपड़े दिखाई देंगे उसको लाल, वो कहेगा भैया लाल कपड़े क्यों पहन रखे हैं? अरे भैया चश्मा लाल है तुम्हारा। तो ये जो इंद्रियों के रास्ते में, मतलब सामने बाहर वस्तु है, फिर मेरी आँख से तक जानकारी आती है, उसके बाद मन, मन के बाद आत्मा तक जाती है। तो इसके बीच में एक रुकावट है। ये रुकावट क्या कहूँ, ये चश्मे की जो लेयर है ये जानकारी को बदल रही है, हमारे जो एविडेंस है, सबूत है, उसको बदल रही है, ये गलत जानकारी आ रही है इसके माध्यम से, इसके कारण से। या हमारी आँख खराब है, धुंधला दिखाई दे रहा है, आयु अधिक हो गई है तो ठीक से दिखाई नहीं दिया, हमने गलत समझ लिया कुछ, दूर से आवाज आ रही है, व्यक्ति कह कुछ और रहा है, हमने सुन कुछ और लिया, क्योंकि कान के रास्ते में रुकावट है, बाधा है। तो ऐसी हर इंद्रिय के रास्ते में यदि रुकावट है या मन अच्छे से जुड़ा हुआ नहीं है इंद्रिय से, अभी अभी सुबह लोग उठे हैं कोई व्यक्ति और उठते ही आपने कोई चीज दिखा दी, देखो ये क्या है, तो वो थोड़ी देर तक तो आँखें मलता ही, हाँ क्या है दिखाओ। आपने उससे पूछा उठाते ये बताओ क्या है, तो वो सुनता है क्या कहा, दो, दोबारा बोलना, क्योंकि अभी तो अच्छे से उसका मन कान से जुड़ा ही नहीं, तो रास्ते में रुकावट है। और जब इस रुकावट के कारण हमें गलत जानकारी आती है, उसे कहते हैं विपर्यय। तो प्रमाण हमने क्या समझा, इंद्रियों से आने वाली जानकारी, लेकिन डायरेक्ट, बिना किसी बाधा के, बिल्कुल सही सही, एकदम सटीक, परफेक्ट जानकारी, उसे कहते हैं प्रमाण। अब जो प्रमाण की जानकारी है वो तीन तरह से हमारे पास आती है। प्रमाण जो है वो तीन तरह से काम करता है। अभी जो मैंने बताया इंद्रियों के माध्यम से, हमारी पाँचों इंद्रियाँ सीधे सीधे कुछ भी देखती हैं उसे प्रमाण कहते हैं, लेकिन अभी दो हिस्से और बाकी हैं प्रमाण के। ये तो एक भाग बताया मैंने। प्रमाण का 33% भाग इंद्रियों के माध्यम से आता है, लेकिन उसके बाद अनुमान काम करता है। अब जो सीधे सीधे आता है उसको प्रत्यक्ष बोलते हैं। पाँच इंद्रियों से सीधे जो जानकारी आ रही है, सही जानकारी, उसे कहते हैं प्रत्यक्ष। लेकिन उसके बाद अनुमान काम करता है। अनुमान माने अब मैं सीधे सीधे वस्तु को नहीं देख रहा हूँ, मेरी आँखें बंद है और मेरे मुँह के सामने, नाक के नीचे खाना लाया गया। खाना बढ़िया पकाकर, आजकल तो बहुत सारे कंपटीशन होते हैं इस तरह के, आँखों पे पट्टी बाँध देते हैं, आपको छू करके सूंघ करके पता लगाना है या आवाज़ सुनकर पता लगाना है क्या चीज़ है। तो आपके सामने कटोरी में भर करके बढ़िया सा खाना और लाया गया, सूंघ कर बताओ क्या है, गाजर का हलवा है कि पराठे हैं कि सब्ज़ी है या जो भी बना है। अब एक गृहिणी को अनुभव होता है अच्छे से, वो सूंघ के बता देती है, वो वो रोज सूंघ रही है, उसको सालों हो गए सूंघते सूंघते, वो जानती है कौन सी सब्ज़ी का कैसी गंध आती है, या ये बताना है कि इसमें डला क्या है, छौंक किस चीज़ का लगा है, वो बता देगी किस चीज़ का छौंक लगा है। तो केवल सूंघ कर बताना है। अब उसके उसे या कोई भी वस्तु, कोई फल उसके सामने लाए, फल को सूंघ करके बताओ कौन सा फल है। तो ऐसे ही जब हम सूंघते हैं तो हमने ये थोड़ी देखा कि सामने मेरे पपीता है कि आम है, पर मैंने सूंघा और बता दिया ये पपीता है, जबकि मैंने देखा ही नहीं कि पपीता है। पर हाँ, मैंने पपीते की सुगंध और पपीता है, इन दोनों जानकारियों को कई सालों तक एक साथ देखा है। वो सुगंध आई, मतलब मैंने पपीता खरीदा और सुगंध आई, मैंने आम खरीदा सुगंध आई, आम खरीदा सुगंध आई, आम खरीदा सुगंध आई। एक ही जानकारी को मैंने हज़ारों बार अनुभव में लिया है और वो जानकारी दो रास्तों से आई। जब भी आम सामने आता था वो सुगंध आती थी, जब भी आम सामने आता था सुगंध आती थी, यानी कि आम सुगंध आम सुगंध इतने कनेक्ट हो गए कि जब भी वो सुगंध मुझे आई तो मैंने तुरंत पता लगा लिया आम है, जबकि आम देखा थोड़ा ही है। तो जब मैं किसी वस्तु के एक हिस्से को अनुभव करता हूँ और उसके पूरे को डिस्क्राइब कर देता हूँ, ऐसा है, ये है। अब मान लीजिए कोई व्यक्ति आपके हाथ में कोई कपड़ा रखे, आप बता देंगे ऊन है कि सूती है कि नायलॉन है, आप बता देंगे। कोई व्यक्ति आपके सामने बर्तन रखे, कढ़ाई, गिलास, कटोरा, तो आप छू के बता देंगे अरे तो कढ़ाई है। एक जिस व्यक्ति की आँख नहीं है वो ढूंढते ढूंढते दीवार को पकड़ते पकड़ते सहारे कहीं भी चला जाता है। अब पकड़ते छू करके अपनी छड़ी ढूंढ लेता है, छड़ी तो उसने देखी नहीं, पर उसने छू के देख लिया है। तो आप, हम जब किसी वस्तु की के एक हिस्से को अनुभव करते हैं केवल, लेकिन पूरी वस्तु क्या है टोटली उसे बता देते हैं। जैसे मान लीजिए दीवार के पीछे आपको पूंछ हिलती दिखाई दे रही है और वो पूंछ ऐसे उल्टी खड़ी है, ऐसे यूँ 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 खड़ी होती है ना, हिल रही है लगातार, बहुत तेज हिल रही है, आप पता लगा लेंगे कोई कुत्ता खड़ा है।
आपने थोड़ी देखा है कुत्ता खड़ा है, पर भैया कुत्ते की पूंछ ही हिलती है ऐसी, मैंने हज़ारों बार देखा है और किसी की नहीं हिलती है। ऊँची खड़ी हुई, टेढ़ी वो भी, सीधी नहीं होती उसकी। एक हिस्से को देखा, पूरे को बताया, इसे कहते हैं अनुमान। और फिर कहते हैं शब्द। तीसरा प्रमाण होता है शब्द, यानी कि उसे आगम भी कहते हैं। आगम क्या होता है ये हम कल समझेंगे और पूरा सूत्र उसका अर्थ भी कम कल समझेंगे। आ, अभी यदि किन्हीं का कोई प्रश्न हो तो एक बार आप प्रश्न पूछ लीजिएगा, हाथ उठाइए एक बार अपने, एक बार हाथ उठाइए और कोई प्रश्न हो तो आप अपना प्रश्न पूछ सकते हैं। जी सुरेंद्र आर्य जी पूछिए।
नमस्ते गुरु जी
नमस्ते जी।
गुरु जी विपर्य का शॉर्टकट बताना है।
विपर्य माने गलत जानकारी।
धन्यवाद।
मुकेश जी,
हाँ आचार्य जी वृत्ति और प्रवृत्ति में कुछ भिन्नता है या
प्रवृत्ति हम सामान्य संसार में प्रयोग करते हैं जिसको हम कहते हैं स्वभाव, काम करने का तरीका। इसकी प्रवृत्ति बुरी है, यानी कि इसका स्वभाव बुरा है, लेकिन वो समाज में हम प्रयोग करते हैं ऐसा। जबकि योग दर्शन में वृत्ति का अर्थ है जानकारी आने का जो रास्ता है हम तक, उसे वृत्ति कहते हैं।
योग दर्शन में वृत्ति का ही उल्लेख है प्रवृत्ति का नहीं है।
वो दोनों देखिए, दोनों चीज अलग अलग जगह पे प्रयोग हो रही है। एक सामान्य लोक व्यवहार में प्रयोग हो रहा है तो उसका अर्थ बदल जाता है। जैसे योग का अर्थ गणित में पढ़ेंगे तो जुड़ना होता है, जोड़ना होता है आपस में, और यहाँ योग दर्शन में पढ़ेंगे तो योग का मतलब होता है समाधि। बस यही अंतर होता है। एक ही शब्द है लेकिन संसार में उसका अर्थ होता है स्वभाव, लेकिन अभी योग दर्शन में टेक्निकल शब्द है ये, जिसका अर्थ होता है जानकारी का रास्ता।
हम हम अपने हम अपने जीवन में नियमित जो क्रियाएँ करते रहते हैं क्या वह प्रवृत्ति कहलाती है क्या?
नहीं, प्रवृत्ति का मतलब होता है हमारे का, वो प्रवृत्ति नहीं होती।
जैसे उठते ही स्नान करना चाहे।
प्रवृत्ति होता है हमारा स्वभाव, काम करने का तरीका क्या है हमारा,
जी
काम नहीं, काम करने का स्वभाव कैसा है, उसे प्रवृत्ति कहते हैं संसार में, योग दर्शन में नहीं।
जी धन्यवाद।
जी और कोई प्रश्न पूछना चाहें? आज प्रश्न नहीं है आप लोगों के, सारे प्रश्न हल हो गए हैं आज। तो हम धीरे धीरे चलेंगे, लेकिन चलेंगे स्पष्ट करते हुए एकदम। और मैं समझ रहा हूं शायद स्पष्ट हो रहा होगा, और पर आप लोगों के प्रश्न नहीं आ रहे हैं तो संभव तो मुझे लग रहा है कम समझ में आया है आज, क्योंकि जब समझ में आता है तो सवाल उठते हैं, प्रश्न उठते हैं। तो कोई बात नहीं, आप अपने प्रश्नों को लिख लीजिए।
नहीं आचार्य जी अच्छी तरह से समझ में आ गया इसलिए नहीं पूछ रहे।
कमलेश जी <laughs> अच्छा ठीक है, चलिए धन्यवाद। परमेश जी आप कहिए, माइक ऑन कर लीजिए।
आचार्य जी नमस्ते जी।
नमस्ते जी।
आचार्य जी जैसे आपने कल बताया था कि जब हमारी मृत्यु होती है जैसा हमारा इस जन्म में मन और संस्कार होते हैं तो सूक्ष्म शरीर जब दूसरे शरीर में जाता है तो क्या हम जैसा हमारा इस जन्म पहले जन्म में अच्छा स्वभाव था अच्छा सूक्ष्म शरीर अच्छी प्रवृत्ति थी तो क्या दूसरे शरीर में भी वो काम करती है या नहीं?
हाँ। बिल्कुल करती है। बशर्ते कि उसके लायक शरीर मिले यो, योग्य शरीर मिले। जैसे मान लीजिए हमारी प्रवृत्ति है अच्छा खाने की अच्छा पीने की अच्छा बोलने की अब अगले शरीर में वाणी ही नहीं मिली तो वो अच्छा बोलने का स्वभाव काम ही नहीं करेगा वो डिसेबल हो जाएगा एक तरह से।
हम्म।
उसे एक्टिवेट होने के लिए मुँह तो चाहिए तो प्रवृत्ति रहेगी स्वभाव हमारा रहेगा ज्यों का त्यों अगले शरीर में भी बस शरीर वैसा होना चाहिए तो वो काम करेगा।
जी। जी अच्छा।
आचार्य जी आचार्य जी सुनिए जब है ना हमें अ, हमने अच्छा काम किया तो फिर अगले जन्म में हमें फिर वाणी क्यों नहीं मिली?
जी।
फिर हमें वाणी तो मिलनी थी।
हाँ, तो मिलेगा ना वो तो मैंने एक उदाहरण के लिए बताया कि वाणी अगर मिली ही नहीं मान लीजिए पर केवल वाणी से तो अच्छा काम किया पर बाकी मन से और शरीर से तो बुरा काम किया तो पहले उनका फल भोगना पड़ेगा वो ज़्यादा है कर्म बुरे कर्म।
हम्म, उसका दंड अच्छा उसका दंड वाणी से मिलेगा फिर हमें।
नहीं अगर वाणी से हमने अपराध किया है तो वाणी के रूप में दंड मिलेगा वाणी मिलेगी ही नहीं। हाथ पैरों के से बुरा काम किया तो हाथ पैर नहीं मिलेंगे। ऐसे अलग अलग शरीर मिलता जाएगा।